Hello everyone, knowledge of science में आप सबका स्वागत है। नॉलेज ऑफ साइंस में आज हम बात करेंगे white rust of mustard के बारे में। इसमें हम समझेंगे Introduction, Symptom, Etiology और Disease Cycle के बारे में। शुरू करते हैं और समझते हैं जनरल Introduction के बारे में। मस्टर्ड का बोटेनिकल नाम ब्रेसिका स्पीसीज है, क्योंकि इसमें बहुत सारी स्पीसीज आती हैं, इसीलिए इसको ब्रेसिका स्पीसीज कहते हैं। और जिस डिजीज़ के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है वाइट रस्ट, या फिर उसको वाइट ब्लिस्टर भी कहते हैं। काजल ऑर्गेनिज्म की बात करें या जिससे ये रोग होता है वो कहला वो, वो होता है एल्बिगो कैंडिडा। ये जो वाइट रस्ट है ये ट्रू रस्ट नहीं है, इसको फॉल्स रस्ट बोलते हैं। अगर हम बात करें कि ट्रू रस्ट की किसमें रखे जाते हैं ट्रू रस्ट, तो जो यो यूरेडिनेल्स ग्रुप है इसमें रखे जाते हैं, जैसे कि पक्सीनिया, मेलमसोरा, यूरोमाइसिस। सिस्टेमिक इन्फेक्शन में एक स्टेग हेड लाइक स्ट्रक्चर बनती है जो कि फ्लोरल पार्ट्स का मॉडिफिकेशन होता है। आगे हम समझे इसके Symptom के बारे में, तो इसमें दो प्रकार के इन्फेक्शन होते हैं, एक तो लोकली और दूसरा सिस्टेमिकली। तो लोकली में क्या होता है, एक ही जगह पे इन्फेक्शन होगा, और सिस्टेमिकली में क्या होता है, वो पूरे पौधे में फैल जाता है इन्फेक्शन। अगर हम Symptom की बात करें तो सबसे पहले ये सिम, इसके Symptom वाइट रस्ट के पूरे पौधे पे देखे जा सकते हैं एक्सेप्ट रूट्स, यानी रूट्स को छोड़ के इसके Symptom सभी पार्ट्स पे देखे जा सकते हैं। स्टेम, लीव और इन्फ्लोरेसेंस पे वाइट क्रीमी पस्चूल अपीयर होते हैं, जैसा कि आप इसमें देख सकते हो लीफ पे इस प्रकार के सफ़ेद सफ़ेद, और यहाँ ये जो इसका पोड है पोड पे, और ये यहाँ पर स्टेम है, इस प्रकार से आपको दिखाई देंगे। होस्ट एपिडर्मिस रप्चर होता है और पस्चूल जो है पाउडर के रूप में बाहर निकल के आते हैं। निचली सतह पे पत्ती के सफ़ेद येलो रंग के पस्चूल्स डेवलप होते हैं और बहुत सारे पस्चूल्स आपस में जब मिल जाते हैं तब पैचेज बनाते हैं, यानी कि धब्बा बनाते हैं। जैसे कि ये छोटे-छोटे आप देख रहे हो, ये छोटे-छोटे पस्चूल्स आपस में मिलके जैसे यहाँ पर देखो एक पूरा का पूरा धब्बा बना लिया है। तो इस प्रकार के Symptom देखने को इसमें मिलते हैं। ये लोकल इन्फेक्शन की बात हो गई। अगर हम बात करें इसके सिस्टेमिक इन्फेक्शन की, तो जो यंग स्टेम है और फ्लोरल आर्गन्स हैं वो इन्फेक्ट होते हैं और इसमें हाइपरट्रोफी और हाइपरप्लेसिया प्रकार का जो एबनॉर्मल ग्रोथ ऑफ सेल है वो देखने को मिलता है, जिसके वजह से ही स्टेग जो हेड है वो बनता है। इसमें क्या होता है, जो आ, हमारा फ्लोरल पार्ट्स है उसका एबनॉर्मल इनलार्जमेंट हो जाता है। जब एबनॉर्मली ये इनलार्ज हो जाता है, सपोज करो ये नीचे वाला एरिया है, इस नीचे वाले एरिया में सेल डिवीजन धीरे धीरे हो रहा है और ऊपर का ये जो एरिया है इसमें सेल डिवीजन तेज़ी से होगा, तो ये क्या करेगा, ये छोटा पार्ट रह जाएगा और ये बढ़ के इस प्रकार से हो जाएगा और जो हिरन के मतलब जो सींग होते हैं उसके सर के जैसे दिखने लगता है, इसीलिए इसको बोलते हैं स्टेग हेड प्रकार का स्ट्रक्चर, जो कि सिस्टेमिक इन्फेक्शन में देखने को मिलता है। Pustules can develop on abnormal parts also. जो एबनॉर्मल पार्ट्स हैं, जैसे कि हमने बात किया यहाँ पर स्टम और फ्लोरल आर्गन्स की, इस पे भी पस्चूल आपको डेवलप हो सकते हैं। और इसमें जो सेपल्स और पेटल्स हैं वो लीफी स्ट्रक्चर में परिवर्तित हो जाते हैं। अब हम बात करें इसके Etiology के एसेक्सुअल स्टेज के बारे में, तो एसेक्सुअल स्टेज में जो पैथोजन इसका होता है वो ऑब्लिगेट पैरासाइट पैथोजन कहलाता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो माइसीलियम है वो वेल डेवलप्ड इंटरसेलुलर होता है। इंटरसेलुलर का मतलब कि सेल के बीच में डेवलपमेंट होता है माइसीलियम का। हाईलाइन होता है, हाईलाइन का मतलब हो गया एक पारदर्शी स्ट्रक्चर। एसेप्टेट का मतलब क्या हो गया कि इसमें सेप्टेशन नहीं पाया जाएगा, जैसे कि ये स्ट्रक्चर है इसमें इस प्रकार का सेप्टेशन नहीं पाया जाएगा, इसको बोलते हैं एसेप्टेट।
जो स्पोरेंजियोफोर है वो क्लब शेप शेप का होता है, छोटा होता है और सीधा रहता है, वो भी एसेप्टेट होता है। इसमें भी सेप्टेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा और ये क्लोजली अरेंज्ड होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं। ये जो स्पोरेंजियोफोर है इसमें कोई भी शाखा नहीं होती है और इसका जो वाल है वो थिक होता है। अगर हम स्पोरेंजियोफोर में बनने वाले स्पोरेंजिया की बात करें तो ये globose, hexagonal, hyaline, smooth, thin walled होता है, जो कि बेसीपेटल मैनर में चेन्स के रूप में डेवलप होता है। इस्थमस के साथ ये अलग होता है। ये जितने भी बेसीपेटल मैनर, इस्थमस और हाइपरट्रोफी, हाइपरप्लेसिया, एसेप्टेट, सेप्टेट, ये जो टर्म आते हैं इनके बारे में हम आपको सबसे लास्ट में बताएंगे कि ये सब क्या होते हैं। अगर हम बात करें स्पोरेंजिया की तो स्पोरेंजिया जो है स्पोरेंजियोफोर के टिप पे बनता है। अब हम बात करें सेक्सुअल स्टेज की तो इसमें एंथ्रीडिया जो है वो क्लेवेट या क्लब शेप्ड का होता है, मल्टी न्यूक्लिएट होता है, यानी बहुत से न्यूक्लियस होंगे। और ऊगोनिया ग्लोगो ग्लोबोज होता है, टर्मिनल होता है या इंटर कैलरी। टर्मिनल का मतलब क्या हो गया, इसके टिप पे, और इंटर कैलरी क्या हो गया, इसके बीच में। ऊगोनिया अगर बीच में बना तो ये हो गया इंटर कैलरी, अगर ऊपर बना तो ये हो गया टर्मिनल। और जब ये एंथ्रीडिया और ऊगोनिया आपस में मिलते हैं तब बनाता है ऊ स्पोर। ऊ स्पोर होता है राउंड शेप का, और ऊ स्पोर जब जर्मिनेट करता है तब बनते हैं बाईफ्लैजिलेट जू स्पोर। बाईफ्लैजिलेट का मतलब दो फ्लैजिला पाए जाएंगे, तो दो फ्लैजिला टाइप के जू स्पोर बनते हैं, जो कि एक स्पोरेंजिया में चार से आठ होते हैं। अगर हम बात करें इसके Disease Cycle की तो हाइफा जो है एग्रीगेट होता है सेवरल प्लेसेस में, कहाँ जो एपिडर्मिस है, जैसे ये लीफ हो गई और लीफ के नीचे का जो पार्ट है उसमें जो एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस में हाइफा जो है एग्रीगेट होते हैं। हाइफा एग्रीगेट होने के बाद माइसीलियम बनाएंगे और माइसीलियम से बनेगा स्पोरेंजियोफोर। और अगर हम बात करें स्पोरेंजिया तो स्पोरेंजियोफोर के अंदर स्पोरेंजिया बनते हैं और स्पोरेंजिया बेसीपेटल मैनर में प्रोड्यूस होते हैं। और स्पोरेंजिया जो है ये सेपरेट होता है एक दूसरे के द्वारा, मतलब कि एक स्पोरेंजिया दूसरे स्पोरेंजिया से सेपरेट होता है। जैसा कि एक ये स्पोरेंजिया हो गया, एक ये स्पोरेंजिया हो गया, तो ये दोनों स्पोरेंजिया जो है इस्थमस के द्वारा सेपरेट होते हैं। इस्थमस क्या है आगे हम समझेंगे। स्पोरेंजिया रिलीज होता है, जो एपिडर्मिस है, एपिडर्मिस जब ब्रोक हो जाती है, टूट जाती है, तब स्पोरेंजिया रिलीज होते हैं। और इसमें अगर स्पोरेंजिया डायरेक्ट जर्मिनेट कर जाए जर्म ट्यूब के द्वारा, तो इस प्रकार के जर्मिनेशन को बोलते हैं इनडायरेक्ट और डायरेक्ट जर्मिनेशन। और अगर ये इस जो हमारा स्पोरेंजिया है, स्पोरेंजिया में अगर जू स्पोर बनता है तो उस प्रकार के जो जर्मिनेशन को हम बोलते हैं इनडायरेक्ट जर्मिनेशन। जो कॉमनली जर्मिनेशन पाया जाता है वो इनडायरेक्ट टाइप का होता है। इनडायरेक्ट का मतलब ये हो गया कि स्पोरेंजिया से जू स्पोर बनेंगे। आगे अगर हम बात करें इसके डिजीज साइकिल में, तो एंथ्रीडिया और ऊगोनिया बॉर्न होते हैं। ये वो हो गई थी एसेक्सुअल टाइप की साइकिल और ये हो गई सेक्सुअल साइकिल। इसमें एंथ्रीडिया ऊगोनिया टर्मिनली बॉर्न होते हैं और जब टर्मिनली बॉर्न होते हैं तो आपस में आते हैं गैमेटेंजियल कांटेक्ट के माध्यम से, जैसा इस स्ट्रक्चर में देख सकते हो, इसको बोलते हैं गैमेटेंजियल कांटेक्ट। तो यहाँ पर जब आपस में ये मिलते हैं तो यहाँ पर प्लाज्मोगैमी होता है। बाद में इसमें जो एंथ्रीडिया होते हैं इसमें ये इसमें ट्रांसफ़र हो जाता है इस वाली स्ट्रक्चर में। तो इस वाली स्ट्रक्चर में जब ट्रांसफ़र होगा और एंथ्रीडिया और ऊगोनिया आपस में मिलेंगे तो वहाँ पर होता है कैरियोगैमी। और फर्टिलाइजेशन में जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है उस प्रोसेस में बनते हैं ऊ स्पोर, और ऊ स्पोर के जर्मिनेशन के बाद बनते हैं जू स्पोर, जो कि फेवरेबल कंडीशन मिलने पे बनते हैं। जू स्पोर जर्म ट्यूब बनाते हैं और प्लांट होस्ट को इन्फेक्ट करते हैं। अगर हम बात करें वो सब टर्म जो कि हमने पीछे देखे, हाइपरट्रोफी क्या होता है, जब एबनॉर्मल इंक्रीज सेल साइज में होता है, यानी कि एक सेल इस प्रकार से बढ़ रही है इस प्रकार से, और यही अगर मान लो इस प्रकार से बढ़ने लगे इस तरीके से, तो क्या हो जाएगा ये हाइपरट्रोफी। हाइपरप्लेसिया में क्या होता है, सेल डिवीजन ज़्यादा तेज़ी से होता है, एबनॉर्मल सेल डिवीजन, यानी जैसे यहाँ पर सेल डिवीजन एक निश्चित अनुपात में हो रहा है, मगर फिर क्या हो जाए इसी में अनिश्चित अनुपात में सेल बनने लगे ढेर सारी, तो ये क्या हो जाएगा हाइपरप्लेसिया।
हेक्सागोनल क्या होता है, जो छः स्ट्रक्चर्स जिसमें छः फ्लैट स्ट्रक्चर्स पाई जाती हैं, साइड्स पाई जाती हैं, उसको वो उस स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं हेक्सागोनल स्ट्रक्चर्स। और सीनोसिटिक क्या होता है, उसको बोलते हैं एसेप्टेट। एसेप्टेट का मतलब कि इस प्रकार की सिर्फ संरचना पाई जाएगी। और एसिनोसिटिक वो बोलते हैं सेप्टेट, यानी कि इसमें बीच में सेप्टम पाए जाएंगे। इस प्रकार के माइसीलियम या हाइफा को सेप्टेट माइसीलियम या हाइफा बोलते हैं। बेसीपेटल मैनर क्या होता है, इसको हम थोड़ा साफ करते हैं, समझाते हैं। बेसीपेटल मैनर का मतलब होता है कि ओ, जो टॉप पे स्पोरेंजिया होंगे वो यंग होंगे और जो बॉटम पे होंगे वो ओल्ड होंगे। सपोज करो कि यहाँ से ये धीरे धीरे ऊपर की ओर ये स्पोरेंजिया बन रहे हैं, तो ये जो टॉप वाला स्पोरेंजिया है ये यंग है और बॉटम वाला ओल्ड है। तो इस प्रकार का जो स्पोरेंजिया डेवलपमेंट होता है उसको बोलते हैं बेसीपेटल मैनर। और एक्रोपेटल मैनर में क्या होता है, उल्टा हो जाता है। यंगेस्ट जो हैं वो मतलब बॉटम में होंगे और ओल्डेस्ट जो हैं वो क्या टॉप में होंगे। डायरेक्ट जर्मिनेशन क्या होता है, जब स्पोरेंजिया से डायरेक्ट जर्म ट्यूब बनता है तो वो जर्मिनेशन डायरेक्ट जर्मिनेशन कहलाता है। इनडायरेक्ट जर्मिनेशन क्या होता है, जब स्पोरेंजिया सीधे जू स्पोर बनाता है तो उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट जर्मिनेशन। और इस्थमस क्या होता है, इस्थमस जो है स्पोरेंजिया को अलग करने वाली एक स्ट्रक्चर होती है। जैसे कि ये स्पोरेंजिया है, ये स्पोरेंजिया है, ये स्पोरेंजिया है, ये स्पोरेंजिया है, और इस स्पोरेंजिया को बीच से अलग करने का जो काम करता है वो इस्थमस करता है। और इस्थमस क्या होता है, इस्थमस जिलेटिन की डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होती है। यहाँ पर इस प्रकार से डिस्क लाइक स्ट्रक्चर बन जाती हैं जिससे ये स्पोरेंजिया और ये स्पोरेंजिया दोनों अलग हो जाते हैं। तो इसी डिस्क लाइक स्ट्रक्चर को इस्थमस बोलते हैं। आगे हम बात करें इसके सेक्सुअल और एसेक्सुअल स्टेज में तो क्या होता है, जैसे ये लीफ है, लीफ से बना स्पोरेंजियोफोर, स्पोरेंजियोफोर जर्मिनेट हुआ और इससे बना स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया से बना जू स्पोर, और जू स्पोर जो है फिर आके इस पत्ती को इन्फेक्ट किया। उसी प्रकार से अगर हम देखें ये स्टेग हेड यानी हिरन के सर जैसा जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये सरसों का है। और हमने बताया स्टेग हेड क्यों बन जाता है? तो इस स्टेग हेड में जो एंथ्रीडिया है और ऊगोनिया है आपस में मिलेंगे और फर्टिलाइजेशन होगा और बनाएंगे oospore. Oospore over winter करेगा और ओवर विंटरिंग के बाद ये क्या है, जर्मिनेट करेगा। जर्मिनेशन के बाद ये बनाएगा बाईफ्लैजेट फ्लैजिलेटेड जूस्पोर। बाईफ्लैजिलेटेड जूस्पोर कैसे होते हैं अभी आपको बता रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो, एक स्ट्रक्चर इधर गई है और एक स्ट्रक्चर इधर गई है, एक मूछ उधर एक मूछ इधर। तो इस प्रकार का जो स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं बाईफ्लैजिलेटेड जूस्पोर। और ये जर्मिनेट करता है, जर्म ट्यूब बनाता है और जर्म ट्यूब बनाने के बाद ये फिर से इन्फेक्शन करता है। तो इस प्रकार से इसका सेक्सुअल और एसेक्सुअल Disease Cycle चलता है। साथियों, उम्मीद है आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर कोई कमी रह गई हो तो आप कमेंट में बताइए। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगता है तो एटलीस्ट आप किसी दो लोगों को इस लेक्चर को शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिले। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you, thank you very much.